हेलो फ्रेंट्स आपने देखा हुआ कि बहुत से लोग कुछ ही टाइम में अमीर बन जाते हैं जैसे उन्होंने पैसे कमाने का कोई magic सीख लिया हो हम उस पर बिलीव नहीं करते और फिर सोचने लगते हैं कि जरूर ये कोई illegal काम करता होगा पर आज कोई magic या illegal रास्ते के बारे में नहीं आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसा रास्ता जिसमें success की 100% surety है सो लेट्स बिगिन दुनिया में तीन टाइप के लोग होते हैं साइड़ वॉकर्स, स्लो लिनर्स और फास लिनर्स साइड़ वॉकर्स ये कोई future plans नहीं होते क्योंकि ये long term नहीं सोचते और usually अपनी salary पर depend रहते हैं डेल सारे कपड़े, shoes, नए-नए gadgets जो ये afford भी नहीं कर सकते ऐसी फाल्तू चीजों में अपने पैसे waste करते है ऐसा show off करते हैं जिससे वो दूसरों को rich लगे then finally अपनी financial situation के लिए दूसरों को blame करते हैं जैसे इस country की government ही अच्छी नहीं है या फिर मेरा time अच्छा नहीं चल रहा है नहीं तो मेरी किस्मत ही अच्छी नहीं है इनकी सारी problems external force से create होती हैं और इसलिए इन से ये बाहर निकलने का कभी सोचते भी नहीं इसलिए इनकी financial destination 3P पर stand करती है piss, poor, poverty जिसका reason है इनकी financial intelligence slow learners basically slow learners की life होती है एक अच्छे college में पढ़ो फिर एक decent सी job ढूड़ो जहां आप ज़्यादा कमाऊगे फिर उसमें से कुछ saving करके कहीं invest करो then finally जब आप 60 या 65 के हो जाओ तो millionaire बन जाओगे लेकिन deeply सोचो कि जब आप 60 साल के हो जाओगे तब शायद आप ऐसे चलोगे या फिर ऐसे तो उस age में millionaire बन के आप क्या करोगे इनका, इनका और इन सभी चीज़ों का slow learners की सबसे बड़ी problem है खुद को 60 की age तक बेच देना, वो भी future की safety और insecurity के लिए जो actually उस age में in comfort और insecurity में बदल जाती है slow learners की choice होती है, poor and settle for less life अब बात करते हैं fast lane के बारे में fast lane एक shortcut के जैसा है हो सकता ही आपको overnight अमीर बना दे, इसी लिए इसी ध्यान से समझने की कोशिश करो इसकी सबसे important process है लोगों की needs पूरी करो इसका मतलब में ये नहीं कहरा कि आप NGO join करो और लोगों की help करो इसका मतलब ऐसी service provide करो जिसने लोग खुद आपको पैसे दे इस lane पर चलने के लिए आपको अपनी life में 4 quick change करने होंगे so let's see them quick change number 1, dump hope as financial plan आप अपनी job, investment या stock market से यह उम्मीद करना छोड़ दो कि वो आपको किसी दिन अमीर बना देगी क्योंकि retirement के बाद जब आपकी age 60 plus हो जाएगी तब वो पैसे आपकी किसी काम के नहीं होंगे make time your ally not enemy अपने time का सही utilization करो उसे थोड़े से पैसे कमाने में waste मत करो क्योंकि आपके वो थोड़े से पैसे और धेर सारा सामान आपको satisfy तो कर सकता है पर कभी अमीर नहीं बना सकता है millionaires अपने time का utilization tangible value create करने में spend करते हैं मतलब ऐसी चीज़े बनाने में जो उनके absence में भी उनका bank balance बढ़ाती रहती है for example book लिखना, podcast record करना internet website बनाना, music album बनाना, etc ये चीज़े 24-7 काम करती है वो भी बिना उनकी presence के quick change number 3 quick chasing money, start chasing needs जाधा तर business के fail होने का रिज़ा ने उनकी selfishness जो business सिर्फ अपने profit के बारे में सोचते है वो कभी successful नहीं हो पाते वो ये नहीं समझ पाते कि market को उनकी personal life से कोई फर्क नहीं पड़ता no one cares about your Ferrari और विला ड्रीम्स और जो business लोगों की needs पूरी करते हैं वो successful ज़रूर होते हैं for example, अगर मैं एक shop की पर हूँ और आप मुझसे कोई सामान खरीद कर ले जाते हो लेकिन आपको पता चलता है कि मैंने wait करते समय आपको cheat किया है तो क्या आप next time मेरे पास आओगे definitely not आप वही जाओगे जहां आपको satisfaction मिलता है आप जो product खरीद रहे हो वो आपके spend की यह हुए पैसे के worth हो अपने आप से पूछो क्या आप लोगों की life कैसे improve कर सकते हो जिससे वो खुद आपको पैसे देख कर जाए quick change no.4 escape the ceiling and reinforce the floor imagine करो कि आप अपने घर की छट easily touch कर सकते हो तो इसका मतलब आप एक बड़ी problem में हो क्योंकि अगर आप jump करोगे तो आपका सिर ऐसा हो जाएगा इसलिए आप जो काम कर रहे हो उसे अच्छे से समझो कि आप उससे कितना पैसा कमा सकते हो जैसे अगर आप कोई एप बना रहे हो तो उसकी अच्छे से study कर लो कि आपके उस एप का idea कितना unique है जिससे जादा से जादा profit हो after all वो अकेली चीज़ आपकी life change कर सकती है और हो सकता है कि इसके बाद आपको कभी काम करने की ज़रूरत भी न पड़े reinforce the floor का मतलब है हमेशा आपने पास एक backup plan तयार रखो क्योंकि आपका business किसी के सिर्फ एक decision से ही खतम हो सकता है इसलिए जिस फर्ष पर खड़े हो उसे परक लो कि कई वो कमजोर तो नहीं और अब पाँच बाते जो इस lane पर चलने के लिए आपको हमेशा याद रखनी है needs, entry, control, scale and time सो फाइनली मैं यही कहूंगा कि फास lane में चलकर आप slow laners या side walker से comparison में बहुत कम time में millionaire बन जाओगे जिसका example कई लोग है जैसे Alexander Graham Bell, Thomas Alva Edison, Mark Zuckerberg etc. हाला कि इस lane में चलना इतना easy नहीं है बट worth है क्योंकि यह आपके life के सबसे important साल बचाने की बात है So guys यह वीडियो आपको कैसा लगा मुझे comment box में जरूर बताएं और पसंद आया हो तो like करे, subscribe करे इस channel को upcoming videos के लिए and till then be productive